यह तिथी बड़ी से बड़ी परेशानियों से मुक्ती दिलाने के लिए बेहत खास है भारती जन जीवन में अमावस्या तिथी का है विशेश महत्वप अमावस्या की तिथी जगत के पालन हर्ता श्रीहरी भगवान विश्णू को है समर्पित पित्री दोश से मुक्ती के लिए इस दिन करें पित्रों का तरपन मिलेगा सभी समस्याओं से छुटकारा मान्यता है कि अमावस्या के दिन जन्म लेने वाले व्यक्ति के जीवन में खुशियों की कमी रहती है ऐसे जातकों को जीवन में मुश्किलों का ज्यादा सामना करना पड़ता है जियोतिशाचारियों के अनुसार अमावस्या की रातरी में नकारात्म कूजा ज्यादा प्रभाव्षाली होती है अमावस्या हो या पूर्णिमा आच्छी मौत मृत्यू वो है जिसमें जीव यानी की मरने वाला भगवान को याद करता हुआ शरीर छोड़े यही बात गीता के आठवे अध्याय के पांचवे श्लोक में है जिसको याद करते हुए प्रानी शरीर छोड़ता है उसी को प्राप्त होता है यह बात भी गीता में इसी अध्याय के छठी श्लोक में दी गई है अमावस्य का दिन पित्रों की स्मृति करने और श्रद्ध भाव से उनका श्राध करने के लिए अत्यंत शुब होता है चार इस दिन बहुत से जा तक अपने पित्रों की शांती के लिए हावन ब्रम्भु जादी कराते हैं और साथ ही दान दक्षिना भी देते हैं मानिता अनुसार सोमवति अमावस्या के दिन बाल और नाखून नहीं काटने चाहिए